हेलो नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। हिंदी साहित्य का सरल इतिहास पर हम लगातार बातचीत कर रहे हैं, जिसकी अगली कड़ी में हम बातचीत करने जा रहे हैं कृष्ण भक्ति काव्य धारा के ऊपर, जिसमें हम देखने की कोशिश करेंगे कि कृष्ण भक्ति काव्य धारा क्या है और इसकी पृष्ठभूमि क्या रही है। परीक्षा के दृष्टिकोण से उन महत्वपूर्ण पॉइंट्स को भी रेखांकित करने की कोशिश करेंगे जो कि आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। तो चलते हैं, सीधे बात करते हैं। महाप्रभु वल्लभाचार्य ने कृष्ण भक्ति धारा की दार्शनिक पीठिका तैयार की और देशाटन करके इस भक्ति का प्रचार किया। तो जब भी कृष्ण भक्ति काव्य धारा की बात होती है तो इसमें सबसे पहला नाम जो आता है वो वल्लभाचार्य का आता है और इन्होंने अपनी दार्शनिक विचारधारा और दार्शनिक पीठिका के आधार पर भक्ति का प्रचार प्रसार किया और अलग ढंग का आप देख रहे हैं कि कृष्ण भक्ति धारा का इन्होंने विकास किया है। कई बार परीक्षा में पूछा जाता है कि जो कृष्ण भक्ति धारा है उसका आधार क्या रहा है, तो भागवत धर्म का उदय प्राचीन काल में ही हो गया था। श्रीमद् भागवत के व्यापक प्रचार से माधुर्य भक्ति का मार्ग प्रशस्त हुआ। तो ध्यान में रखिए कि अगर पूछा जाए कि कृष्ण भक्ति का जो मूल आधार है वो है श्रीमद् भागवत, और इसकी जो भक्ति की प्रवृत्ति रही है वो माधुर्य भाव की भक्ति रही है। वल्लभाचार्य पर विस्तार से बात करें तो वल्लभाचार्य ने दार्शनिक प्रतिपादन और प्रचार से उस रास्ते को सामान्य जन सुलभ बनाया, यानी कि जो भक्ति का मार्ग था उसको उन्होंने अपने दार्शनिक प्रतिपादन, इन्होंने कई किताबें लिखी और संप्रदाय से भी ये जुड़े हुए थे, तो उसके माध्यम से इन्होंने भक्ति को जन सुलभ बनाया। महाप्रभु वल्लभाचार्य का जन्म 1477 में और देहांत 1530 ईस्वी में हुआ था। वल्लभाचार्य द्वारा प्रवर्तित मार्ग को पुष्टि मार्ग कहते हैं, जो कि परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। कई बार पूछा जाता है कि पुष्टि मार्ग को परिवर्तित करने वाला या फिर उसका प्रवर्तन करने वाला कौन था, तो वल्लभाचार्य थे। वल्लभाचार्य के अनुसार यह सारी सृष्टि लीला के लिए ब्रह्म की आत्माकृति है। देख रहे हैं उनका जो दार्शनिक विचार रहा है, जिस पे कि हम बार-बार फोकस कर रहे हैं कि वल्लभाचार्य के अनुसार जो भी ये सृष्टि चल रही है लीला के रूप में, उसके जो कारण रही है वो ब्रह्मा की आत्मकृति रही है। ठीक है, आमतौर पर हम अपने लोक जीवन में भी ये सुनते हुए पाए हैं कि जो कुछ हो रहा है वो ब्रह्मा की कलम से लिखा हुआ है। यहाँ पर वल्लभाचार्य ने कुछ उसी तरीके की बातें कही हैं कि सृष्टि लीला जो भी हो रही है इस संसार में, वो सब ब्रह्मा की आत्मकृति ही है। अगला जो है बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट कि जीव ब्रह्म का अंश है। इसलिए ये सब एक एक वाक्य आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि परीक्षाओं में अब सीधे-सीधे वन लाइनर क्वेश्चन नहीं पूछे जा रहे हैं, बल्कि प्रवृत्तियों के आधार पर कुछ सवाल पूछे जा रहे हैं। तो जब भी कृष्ण भक्ति धारा आप पढ़ेंगे तो उसमें दार्शनिक विचारधाराओं के साथ-साथ जो भी उसमें कहा गया है, मान्यताएं हैं, उनको ध्यान में आपको रखना है। वल्लभाचार्य ने पहले बताया कि जो कुछ सृष्टि लीला चल रही है वो ब्रह्मा की आत्माकृति है। और जीव की बात करें तो जीव ब्रह्म पे हमेशा डिबेट रहा है और यहाँ पर बताया जा रहा है कि जीव जो है वो ब्रह्म का ही एक अंश है, उससे अलग नहीं है। ब्रह्म अपनी अचिंत्य शक्ति से जगत के रूप में भी परिणत होता है और उससे परे भी रहता है। वह सच्चिदानंद है। जड़ में सत किंतु जीव में सत और चित्त दोनों होते हैं। ये इंपॉर्टेंट यहाँ पर फैक्ट्स आ रहा है कि ब्रह्म जो है वो उसमें अचिंत्य शक्ति है, जगत के रूप में भी उसको हम देखते हैं, उसका परिणित रूप दिखाई पड़ता है। ब्रह्म जो है वो सच्चिदानंद है और जड़ में सत किंतु जीव में सत और चित्त दोनों होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जीव क्या है, सत और चित्त दोनों में पाया जा रहा है और ब्रह्म की जो विशेषता है उसको आपको ध्यान में रखना है। आनंद का पूर्ण आविर्भाव पुरुषोत्तम कृष्ण में है, ये वल्लभाचार्य का मानना है। वे अपने भक्तों के रंजनार्थ नित्य लीला करते हैं। आप देखेंगे कि इससे पहले हमने रामकृष्ण भक्ति काव्य धारा पर बातचीत किया था। यहाँ पर कृष्ण भक्ति काव्य धारा में हम देख रहे हैं कि जो इस धारा से जुड़े हुए हैं उनका मानना है कि जो कृष्ण है, आनंद का पूर्ण आविर्भाव पुरुषोत्तम कृष्ण में पाया जाता है और वे अपने भक्तों के मनोरंजन के लिए, उनको तनाव से मुक्त रखने के लिए नित्य लीला करते हैं। यही अंतर यहाँ पर आप देख रहे हैं। राम राम मर्यादा पुरुषोत्तम है, वो लोक रक्षक के रूप में है, लेकिन यहाँ पर कृष्ण जो है वो लोक रंजक के रूप में प्रस्तुत किए जा रहे हैं। वल्लभाचार्य ने ब्रह्म के सगुण रूप को पारमार्थिक और निर्गुण को उसका अपूर्ण रूप कहा है। इसको आपको ध्यान में रखना है। किसी भी तरीके से प्रवृत्ति पर आधारित प्रश्न आए तो आपका बिल्कुल गलत नहीं होना चाहिए। अगला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वल्लभाचार्य के अनुसार जीव तीन प्रकार के हैं। कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि वल्लभाचार्य ने जीवों की कितनी संख्या मानी है, तीन है। और वो कौन-कौन से हैं? प्रवाह जीव जो सांसारिक प्रवाह में पड़े रहते हैं, मर्यादा जीव जो विधि निषेध का पालन करते हैं, पुष्टि जीव जो भगवान का अनुग्रह प्राप्त कर लेते हैं, वे पुष्टि जीव कहलाते हैं। वे कृष्ण की नित्य लीला का अनुभव कर सकते हैं। तो तीन तरीके के जीवों की यहाँ पर चर्चा की गई है और उनके सामान्य अर्थ को भी बतलाने का प्रयास किया गया है। आप देख, देखेंगे परीक्षाओं में अगर कई बार आप शामिल हुए होंगे तो संख्या तो पूछ ली जाती है और कई बार पूछ लिया जाता है कि पुष्टि जीव से क्या तात्पर्य है। तो पुष्टि जीव जो भगवान का अनुग्रह प्राप्त कर लेते हैं वो पुष्टि जीव के अंतर्गत आते हैं। वल्लभाचार्य ने भक्ति में निहित महात्म्य या श्रद्धा के अवयव की उपेक्षा करके प्रेम के तत्व को ही अपनाया है, यानी कि प्रेम को ही उन्होंने केंद्रीय विषय माना है भक्ति के मामले में। भक्ति में निहित श्रद्धा के अवयव की उपेक्षा करके उन्होंने प्रेम, इसीलिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने श्रद्धा भक्ति नाम से निबंध भी लिखा है और उसमें विस्तार से उन्होंने तीनों भावों, भक्ति, श्रद्धा और प्रेम को अलग-अलग तरीके से एक्सप्लेन भी किया है और अंतर भी स्पष्ट किया है। अगर बात करें वल्लभाचार्य के ग्रंथों के बारे में तो वल्लभाचार्य ने के अनेक ग्रंथ हैं, उनमें से कुछ इस प्रकार हैं। पूर्व मीमांसा भाष्य, अणुभाष्य, श्रीमद् भागवत की टीका, अणुभाष्य एवं मीमांसा या ब्रह्मसूत्र का भाष्य। तो रचनाओं को ध्यान में रखिए, परीक्षाओं में हमेशा वल्लभाचार्य की रचनाओं से सवाल आते रहे हैं। पूर्व मीमांसा भाष्य, अणुभाष्य, श्रीमद् भागवत की टीका, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद मीमांसा या ब्रह्मसूत्र का भाष्य, ये इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं रही हैं, तो इनको अपने दिमाग में बैठा लीजिए। आगे बात करें, महाप्रभु वल्लभाचार्य परम विद्वान, सत्संगी एवं पर दुख कातर व्यक्ति थे, यानी कि विद्वान के साथ साथ वो दूसरे के दुख को भी ध्यान में रखते थे, उसका निवारण करने का प्रयास करते थे। उन्होंने देश के विभिन्न क्षेत्रों में घूमकर जनसंपर्क और शास्त्रार्थ किया। लगातार पहले जब लेक्चर शुरू हुआ था तो उसमें बताया गया कि देशाटन के माध्यम से जनसुलभ बनाया था भक्ति को, और लगातार घुमा करते थे, जनसंपर्क संपर्क करते थे और साथ में शास्त्रार्थ भी किया करते थे। श्री कृष्ण की जन्मभूमि में गोवर्धन पर्वत पर श्रीनाथ जी का विशाल गोवर्धन मंदिर बनवाया। ये इम्पोर्टेंट है कि जो गोवर्धन पर्वत पर श्री, श्रीनाथ जी का विशाल मंदिर है और किसने बनवाया है? वल्लभाचार्य ने। और वहीं अपनी गद्दी भी स्थापित की, यानी कि वहीं पर रहना भी शुरू कर दिए थे। इस मंदिर में श्री कृष्ण की जो उपासना होती थी उससे हिंदी साहित्य की कृष्ण भक्ति धारा का बहुत गहरा संबंध है। यानी जो श्रीनाथ मंदिर है इसको भी आपको ध्यान में रखना है, बनवाने वाले थे वल्लभाचार्य और वहीं पर अपनी इन्होंने गद्दी भी स्थापित की। आगे चलकर ये जो स्थान है वो हिंदी साहित्य में कृष्ण भक्ति धारा की जब बात की जाएगी तो अपना अहम रोल निभाता है। कृष्ण भक्ति कवियों में सबसे महत्वपूर्ण कवि का नाम सूरदास है, आप सभी परिचित भी हैं, और सूरदास के साथ ही अष्टछाप के कवियों का इसमें अहम रोल रहा है। तो बात करते हैं पहले सूरदास पे। सूरदास का जन्म चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में और निधन पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था। हिंदी साहित्य में श्रेष्ठ कृष्ण भक्ति कवि सूरदास का जन्म जैसा कि मैंने बता दिया चौदह सौ अठहत्तर में और मृत्यु पंद्रह सौ तिरासी में। इनके बारे में भक्तमाल और चौरासी वैश्वर्ण की वार्ता में थोड़ी बहुत जानकारी मिल जाती है। तो यहाँ पर दो रचनाओं का उल्लेख किया गया है, भक्तमाल, चौरासी वैश्वर्ण की वार्ता। अब भक्तमाल को ध्यान में रखना है किसकी रचना है, क्योंकि पिछले लेक्चर में मैंने बताया था जब राम भक्ति धारा के बारे में बातचीत कर रहा था तो, तो नाभादास चौरासी वैष्णव की वार्ता जो कि गोकुलनाथ द्वारा लिखी गई है, और ये दोनों ऐसी रचनाएं हैं जो कि तत्कालीन भक्त भक्तकालीन कवियों के जीवन परिचय को इसमें रखा गया है। एक तरीके से ये उनके प्रमाणिक होने का दस्तावेज भी कही जा सकती हैं। तो इन दोनों रचनाओं के रचनाकारों को भी नाम रख याद रखिए और ध्यान में रखिए कि ये एक तरीके से वार्ता साहित्य के अंतर्गत आती हैं। आईने अकबरी और मुंशियात अबुल फजल में भी किसी संत सूरदास का उल्लेख है, किंतु वे बनारस के कोई और सूरदास प्रतीत होते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि भक्तमाल चौरासी वैष्णव की वार्ता में ये सब बातें तो दिखाई पड़ती हैं। इसके अलावा आईने अकबरी और अबुल फजल में भी सूरदास नाम के एक व्यक्ति का उल्लेख है। तो विद्वानों में एक कन्फ्यूजन सा क्रिएट हो जाता है कि क्या ये वही सूरदास हैं या फिर कोई अलग है, लेकिन यहाँ पर बताया जा रहा है कि वो अलग सूरदास प्रतीत होते हैं। और किंवदंतियों के अनुसार यह अवश्य है कि अकबर बादशाह सूरदास का यह सुनकर उनसे मिलने आए थे। ये जनश्रुतियों से पता चलता है कि सूरदास जो थे अकबर के समकालीन थे, तो अकबर सूरदास के बारे में उन्होंने सुना था तो उनसे मिलने के लिए आए। ये बहुत बड़ी बात है उस ज़माने में कि एक शासक, एक कवि या फिर मंदिर में गाने वाले व्यक्ति से मिलने जा रहा है। भक्तमाल में इनकी भक्ति, कविता एवं गुणों की प्रशंसा है तथा इनकी अंधता का उल्लेख भी है। यानी कि भक्तमाल जो कि नाभादास द्वारा लिखा गया है, उसमें सूरदास की भक्ति, कविता और गुणों की प्रशंसा की गई है। साथ में जो इनकी अंधता थी, यानी कि ये दिव्यांग थे, आज की भाषा शैली में कहा जाए आँखों से, इसकी भी उसमें बातचीत की गई है। दूसरी जो रचना है चौरासी वैष्णव की वार्ता के अनुसार वे आगरा और मथुरा के बीच साधु या स्वामी के रूप में रहते थे। ये सब एक तरीके से अनुमान लगाया गया कि उनका एरिया क्या रहा होगा। बाद में उनकी रचनाओं के माध्यम से पता चला, क्योंकि वो ब्रज भाषा में लिखते थे तो ब्रज भाषा खास एरिया की ही बोली जाती है, तो वहाँ पर अनुमान लगाया गया कि ये आगरा या मथुरा के बीच में साधु या स्वामी के रूप में रहते थे। वे बल्लभाचार्य के दर्शन को गए और उनसे लीला गान का उपदेश पाकर कृष्ण चरित विषयक पदों की रचना करने लगे। सूरदास के जीवन में टर्निंग पॉइंट जब आया, जब वे बल्लभाचार्य के दर्शन करने गए, यानी कि सूरदास ऑलरेडी बल्लभाचार्य के बारे में पहले सुन चुके थे, जो कि गोवर्धन पर्वत पर श्रीनाथ मंदिर में रहते थे, वहीं पर उनकी गद्दी भी थी और वहाँ पर दर्शन करने के लिए सूरदास गए और उनसे काफ़ी प्रभावित हुए। आमतौर पर आप गुरु लोगों से ज़्यादा देखे होंगे प्रभावित होते हुए, और कई बार तो गुरु बहुत ही अहम भूमिका निभा देते हैं, जिसको कि वर्तमान समय में टीचर नाम से जाना जाता है। तो बल्लभाचार्य उनके दर, के दर्शन करने के बाद सूरदास के जीवन में एक टर्निंग पॉइंट्स आया और वो फिर कृष्णचरित विषयक पदों पर आ, काम करना शुरू कर दिए, उन पर आधारित रचनाएं लिखना शुरू कर दिए। बाद में श्रीनाथ जी के मंदिर का निर्माण होने पर महाप्रभु बल्लभाचार्य ने इन्हें यहाँ कीर्तन का कार्य सौंप दिया था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है कि मंदिर में कीर्तन भजन का काम कौन करता था। तो क्योंकि अष्टछाप में अनेक तरीके के कवि हैं आ, तो कन्फ्यूजन सा होने लगता है, लेकिन ध्यान में रखिए कि सूरदास वहाँ पर कीर्तन भजन का काम संभाला था और कारण पहले ही बता दिया गया कि वो बल्लभाचार्य का दर्शन करने गए थे और काफ़ी प्रभावित हुए और बल्लभाचार्य भी इनसे प्रभावित हुए। आमतौर पर आप देखेंगे कि आ, कोई भी गुरु होता है, अगर उसके एक से अधिक शिष्य हैं तो वो काफ़ी कंफ्यूज रहता है कि किसको क्या काम दिया जाए। फिर भी उसमें से कुछ प्रतिभाशाली ऐसे शिष्य मिल जाते हैं जो कि काम लेने लायक रहते हैं। उसमें से एक सूरदास थे जिनको कि माँ प्रभु वल्लभाचार्य को लगा कि ये कीर्तन काम कर सकते हैं, तो उन्होंने इसको सौंप दिया। आप भी अपने लाइफ में देखे होंगे, अगर आप किसी सुपरवाइज़र के अंडर में हैं और उसमें सात आठ बच्चे हैं तो वो सात आठों बच्चों पर समान रूप से अपने स्नेह और प्रेम को नहीं रख पाते हैं। उसमें से कुछ ऐसे खास स्टूडेंट जो होते हैं अपने खास प्रतिभा के माध्यम से उनको प्रभावित करते हैं और फिर उसी हिसाब से वो काम देते हैं। ठीक वैसे ही सूरदास और वल्लभाचार्य का भी यहाँ पर संबंध दिखाई पड़ रहा है। सूरदास के विषय में कहा जाता है कि वे जन्मांध थे। इसको लेकर काफ़ी विवाद है और छोटी कक्षाओं के जो बच्चे हैं, खासतौर से बीए पार्ट वन के जो बच्चे हैं या फिर ग्यारहवीं बारहवीं के, वो इस चीज़ इस चीज़ को लेकर काफ़ी उत्सुक टाइप के रहते हैं कि क्या सूरदास जन्मांध थे कि नहीं थे। हालांकि जैसे जैसे आप बड़ी बड़ी कक्षाओं में जाएंगे फिर ये बहुत मायने नहीं रखता है। हाँ, ये रखता है कि उनकी रचनाएं किस तरीके की हैं, वो हमारे लिए कितनी सार्थक हैं। तो इस चीज़ को लेकर कि वे जन्मांध थे क्या थे, उन्होंने अपने को जन्म को आंधर कहा भी है, किंतु इसके शब्दार्थ पर नहीं जाना चाहिए। सूर के काव्य में प्रकृति और जीवन का जो सूक्ष्म सौंदर्य चित्रण है उससे यह नहीं लगता है कि वे जन्मांध थे। तो ये विद्वानों में एक बहस का विषय रहा है कि जन्मांध थे कि नहीं थे। कुछ का मानना है कि अगर जिस हिसाब से वे वर्णन करते हैं उस वर्णन के आधार पर तो ऐसा ही लगता है कि वे जन्मांध नहीं थे, बाद में हुआ होगा, वो जो भी चीज़ें हैं उसको उन्होंने देखा है। उनके विषय में ऐसी कहानी भी मिलती है कि तीव्र अंतर्द्वंद के किसी क्षण में उन्होंने अपनी आंखें फोड़ ली थी। उचित यही मालूम पड़ता है कि वे जन्मांध नहीं थे, कालांतर में अपनी आंखों की ज्योति वो खो बैठे थे। तो यहाँ पर विश्वनाथ त्रिपाठी भी इस चीज़ से सहमत हैं कि वे शुरू से यानी कि जन्मजात जन्मांध नहीं थे, उन्होंने इस जगत की सारी चीज़ों को देखा था, बाद में वे अपनी आंखों को खो दिए। इसी तरीके से अंग्रेजी में एक कवि थे, ऑन हिज ब्लाइंडनेस करके उनकी कविता थी, वो भी अपने लगभग 40-45 वर्ष के थे तो जन्मांध हो गए थे। ठीक है, तो हो सकता है कि सूरदास भी उसी तरीके से हो गए होंगे, ये बस अनुमान ही लगाया जा सकता है। आगे बड़े इंपॉर्टेंट बात कही जा रही है कि सूरदास अब अंधों को कहा जाता है। यह परंपरा सूर के अंध हो जाने के बाद से चली है। सूर का आशय शूर से है। शूर और सती मध्यकालीन भक्तों के आदर्श थे। आमतौर पर जो बच्चे इस समय आँखों से दिव्यांग होते हैं उनको सूरदास कह दिया जाता है। ये एक तरीके से रूढ़ अर्थ में प्रयुक्त होने लगा है, क्योंकि ये परंपरा जो चली है वो सूर के अंध हो जाने के बाद से ही चली है। और बताया जा रहा है कि सूर और सती मध्यकालीन भक्तों के आदर्श थे। सूरदास के पहले ब्रज भाषा में काव्य रचना की परंपरा तो मिल जाती है, किंतु भाषा की यह प्रौढ़ता, चलतापन और काव्य का यह उत्कर्ष नहीं मिलता है। यानी कि सूरदास से पहले भी ब्रज भाषा में रचनाएं की जाती थी, लेकिन थोड़ा सा सूरदास उसमें अलग ढंग के प्रतीत होते हैं। ऐसा लगता है कि सूर ब्रज भाषा के प्रवर्तक न हो, किसी परंपरा के चरमोत्कर्ष हों। शुक्ल जी ने सूर को एक और जयदेव, चंडीदास और विद्यापति की परंपरा से जोड़ा है, तो दूसरी ओर लोकगीतों की परंपरा से भी उन्हें जोड़ा है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है कि सूर की तुलना जयदेव, चंडीदास और विद्यापति की परंपरा से की जाती है और दूसरे तरफ लोकगीतों की परंपरा से भी जोड़ा जाता है। ये उनकी रचनाओं को देखने के बाद आचार्य शुक्ल ने इस तरीके का किया है। विद्यापति और सूरदास में जो निरीहता, तन्मयता मिलती है, अनुभूतियों को जिस प्रकार वह प्रकृति के ताने बाने में बुना गया है, वह लोकगीतों की विशेषता है। लोकगीतों में अभिव्यक्ति इतनी निश्चल होती है कि वह शास्त्रीयता और सामाजिक विधि निषेध की मर्यादा का निर्वाह नहीं कर सकती है। लगता है कि लोक जीवन और साहित्य में राधा कृष्ण की जो परंपरा पहले से चली आ रही थी वह भक्ति काल में प्रकट हुई। तो लगातार लोकगीत और लोक जीवन पर यहाँ पर चर्चा हुई और ख़ास तौर से देखा जा रहा है कि साहित्य में राधा कृष्ण की जो परंपरा पहले से चली आ रही थी वो भक्ति काल में और क्लियर हुई है। जब आप विद्यापति पढ़ेंगे तो वहाँ भी पदावली में उन्होंने राधा कृष्ण को ही आधार बनाया। इसके बाद चंडीदास का नाम लिया, ठीक है, सूरदास इसको और प्रचारित प्रसारित किया। जयदेव का गीत गोविंद, विद्यापति की पदावली, चंडीदास का काव्य और सूरदास का सूरसागर उसी परंपरा से जुड़े हुए हैं। तो आप देख रहे हैं कि एक कंटिन्यू परंपरा की यहाँ पर चर्चा की जा रही है। अगले पॉइंट पर बात करें तो सूर का काव्य वैभव, यानी कि सूर की जो काव्यगत विशेषताएं रही हैं वो क्या रही हैं। अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है कि वात्सल्य और श्रृंगार के सम्राट कौन माने जाते हैं? सूरदास। सूरदास वात्सल्य और श्रृंगार के कवि हैं। भारतीय साहित्य तो क्या, संभवतः विश्व साहित्य में भी कोई कवि वात्सल्य के क्षेत्र में उनके बराबर नहीं दिखता है। यानी कि वात्सल्य रस का सम्राट सूरदास हैं और लगातार परीक्षाओं में इस तरीके से सवाल पूछा जाता है। कई बार घुमाकर, कई बार स्टोरी के रूप में बनाया जाता है और बाद में पता चलता है कि उसका आंसर सूरदास है। यह उनकी ऐसी विशेषता है कि केवल इसी के आधार पर वे साहित्य क्षेत्र में अत्यंत उच्च स्थान के अधिकारी माने जा सकते हैं। वात्सल्य और श्रृंगार, खासतौर से वात्सल्य पर इनका काफ़ी पकड़ रहा है। और क्यों रहा है? क्योंकि उन्होंने कृष्ण के बचपन की जो स्मृतियाँ रही हैं या फिर उनके जो उनकी लीलाएं रही हैं उनका उन्होंने वर्णन किया है। आगे बात करते हैं, बाल जीवन का पर्यवेक्षण एवं चित्रण महान सहृदय और मानव प्रेमी व्यक्ति ही कर सकता है। कारण भी बताया जा रहा है कि बाल जीवन का जो इन्होंने एकदम सूक्ष्म तरीके से पर्यवेक्षण किया है, देखा है, उसको महसूस किया है, वो कोई सामान्य व्यक्ति नहीं कर सकता है, बल्कि सहृदय और मानव प्रेमी व्यक्ति ही कर सकता है। सूरदास ने वात्सल्य और श्रृंगार का वर्णन लोक सामान्य की भावभूमि पर किया है। मार्मिकता, मनोवैज्ञानिकता, स्वाभाविकता जीवन के यथार्थ में ही होते हैं। फिर यथार्थ अपने विविध आयामों को अंतः संबंधित किए होता है। तुलसी की अपेक्षा सूर का विषय क्षेत्र सीमित अवश्य है, किंतु सूर ने राधा कृष्ण की प्रेम लीला और कृष्ण की बाल लीला को प्रकृति और कर्म के विशाल क्षेत्र का संदर्भ प्रदान किया है। यहाँ पर तुलना की जा रही है कि तुलसी की अपेक्षा सूर का जो विषय क्षेत्र है वो सीमित है। तुलसीदास ने बहुत ही अलग-अलग विषयों पर लिखा, लेकिन सूरदास ने तो केवल कृष्ण को आधार बनाया और उसमें भी प्रेम लीला और बाल लीला को उन्होंने जगह दी है। फिर भी इन्होंने अपने रचना कर्म के माध्यम से अपने संदर्भ को बहुत ही विस्तार दिया है। लोक साहित्य में यह संदर्भ सहज तौर पर जुड़ा दिखलाई पड़ता है, यानी कि जो भी कृष्ण से संबंधित रचनाएं सूरदास ने की हैं उसका जुड़ाव है लोक से और लोक साहित्य से। सूर ने अपनी रचना में प्रकृति और जीवन के कर्म के क्षेत्रों को अचूक कौशल से उतार लिया है। ये विश्वनाथ त्रिपाठी का कोटेशन है, हो सकता है कि परीक्षा में पूछ लिया जाए किसका कथन है। सूर ने अपनी रचना में प्रकृति और जीवन के कर्म के क्षेत्रों को अचूक कौशल से उतार लिया। लोक साहित्य की सहज जीवंतता जितनी सूर के साहित्य में मिलती है उतनी हिंदी के किसी कवि में नहीं मिलती है। ये भी विश्वनाथ त्रिपाठी का ही कोटेशन है, ध्यान में रखिए। आगे बात करते हैं, सूर का बाल लीला वर्णन अपनी सहजता, मनोवैज्ञानिकता एवं स्वाभाविकता में अद्वितीय है। यानी कि जो बाल लीला वर्णन है वो सहज भी है, मनोवैज्ञानिक भी है कि बाल मनोविज्ञान इसमें उतारा गया है, और बाल लीला वर्णन के आधार पर स्वाभाविकता को भी जगह दी गई है। और इन सभी तीनों प्रवृत्तियों में जो सूर सागर है या फिर सूरदास की रचना है वो अद्वितीय है। उनका काव्य बाल चेष्टाओं की स्वाभाविक मनोहर चित्रों का भंडार है। भक्ति ने भगवान का मानवीकरण कर दिया था। तो एक तरीके से आप देख रहे हैं राम और कृष्ण, इन दोनों को आधार बनाकर रचनाएं की गई और जो भक्ति है वो अब भाव नहीं बल्कि भगवान का मानवीकरण रूप धारण कर लिया। ठीक है, सूर के कृष्ण सामान्य बालक बन गए जो हट करके आंगन में लौटने लगते हैं। अपने बचपन की कक्षाओं में भी खूब पढ़ा होगा और यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि बताया जा रहा है कि कृष्ण ईश्वर का रूप नहीं धारण किया बल्कि एक सामान्य बालक की तरह बन गए हैं और हट कर रहे हैं। काहे को आर्य करत मेरे मोहन, यूँ तुम आंगन लोटी। और यशोदा काफ़ी परेशान रहती हैं और यहाँ तक कि कृष्ण खिलौने के रूप में चंद्रमा की मांग कर रहे हैं। हालांकि वर्तमान समय में काफ़ी बदलाव आ गया है, अब बच्चे चंद्रमा इत्यादि को उतना नहीं ध्यान देते हैं। अगर उनको आप मोबाइल दे देंगे तो वो शांत हो जाते हैं। लेकिन कृष्ण आप देख रहे हैं कि अलग तरीके के यहाँ पर लीला कर रहे हैं और उनसे परेशान होकर यशोदा कह रहे हैं कि काहे को आरी करत मेरे मोहन, यूँ तुम आंगन लोटी। यशोदा दही मथ रही थी, कृष्ण हट करने लगे, आंचल पकड़ लिया, दही भूमि पर लुढ़क गया। आमतौर पर छोटे बच्चों को आप देखते होंगे परेशान करते हुए, तो इस चीज़ को अनुभूत कर सकते हैं। कृष्ण चलना सीख रहे हैं, पैर डगमगाते हैं, यशोदा हाथ पकड़कर उन्हें चलना सिखाती हैं। और पंक्ति कितनी बेहतरीन है कि सिखवत चलन जसोदा मैया, अरबराय करी पानी गहावत, डगमगा धरे पैया। तो आपके सामने एक दृश्य भी उभर गया होगा। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए विद्वानों में मतभेद है कि अगर सूरदास जन्मांध होते तो शायद इस तरीके का वो नहीं लिख पाते, उन्होंने ज़रूर देखा होगा तभी वो कल्पना कर सकते हैं। सूरदास के बाल लीला वर्णन में चित्रण ऐसा है जिसकी दृश्यता में जीवन स्पंदित है। पंक्तियाँ इतनी सहज हैं कि सपाट लगती हैं, किंतु उनमें मार्मिकता रची बसी होती है। पाठक और श्रोता उस मार्मिकता को अचूक तौर पर ग्रहण कर लेते हैं। तो आपने दोनों पंक्तियों को देखा होगा, आपके सामने जो दृश्य आया होगा तुरंत आप उसको कैच कर लिए होंगे। आगे जिसकी मैं बात कर रहा था कि मैया मोरी मैं नहीं माखन खायों और चंद्र खिलौना की बात करते हैं, यह पंक्ति मार्मिक क्यों है? समूचे जीवन चित्र के संदर्भ में ही रखकर इसे समझा जा सकता है। बालक होते तो निरीह हैं, लेकिन वे अपने को बहुत चालाक समझते हैं, यह सब वयस्क खूब समझते हैं। कच्ची चालाकी से मिलकर बच्चों की निरीहता वयस्कों के लिए पहले से अधिक निरीह अतः प्रिय होती है। यानी कि आपने देखा होगा कि कई बार जो बड़े लोग होते हैं वो बच्चों के साथ बच्चे बनने की कोशिश करते हैं, उनकी निरीहता में अपनी निरीहता को भी शामिल करते हैं, हाँ में हाँ मिलाते हैं, लेकिन वो जानते हैं कि ये जो बच्चा है चालाकी कर रहा है। कृष्ण के मुख पर माखन लगा है, पकड़ लिए गए हैं रंगे हाथों, लेकिन वे अपनी तरफ से ज़बरदस्त तर्कों की झड़ी लगा रहे हैं। उनकी सारी तर्कपटुता उनका ऐसा अपराधी स्पष्ट कर रही है जिससे माँ को और प्यार ही उमड़ेगा। यानी कि आपने छोटे बच्चों को देखा होगा इस तरीके की हरकत करते हुए, मार भी खाते हैं, लेकिन फिर ऐसा नहीं है कि जो उनको मारता है चाहे उनकी मम्मी हो, फिर भी उसमें स्नेह है, यही बात बताना चाह रहे हैं सूरदास। जैसे श्रृंगार का संयोग और वियोग होता है, वैसे ही वात्सल्य का भी होता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि श्रृंगार रस के दो पक्ष होते हैं, संयोग और वियोग। तो कहा जा रहा है कि वैसे ही वात्सल्य के भी होते हैं, संयोग और वियोग। सूरदास के श्रृंगारिक काव्य वर्णन को वियोग वर्णन की अपेक्षा अधिक उत्कृष्ट है। माना जाता है कि माना जाता है किंतु उनके वात्सल्य के विषय में यह बात नहीं कही जा सकती। कृष्ण के चले जाने पर नंद यशोदा की व्याकुलता का जो वर्णन है वो बहुत ही मार्मिक है। आप जानते हैं कि नंद यशोदा का जो कृष्ण के प्रति लगाव है वो वात्सल्य रस की वजह से है। नंद यशोदा दोनों कृष्ण की पिछली बातों का स्मरण करते हैं, एक दूसरे पर खींचते हैं, कृष्ण के न आने के लिए एक दूसरे को दोष देते हैं। उनकी व्याकुलता में ग्वाल बाल और प्रकृति भी शामिल है। तो आप लोगों ने जब कृष्ण लीला इत्यादि देखा होगा, क्योंकि कृष्ण लीला के माध्यम से कृष्ण का जो रूप है वो ज़्यादा लोगों तक पहुंचा, तो वहाँ भी कैरेक्टर्स के माध्यम से, पात्रों के माध्यम से आपने पूरी इस दृश्य को देखा होगा कि कृष्ण चले गए, उनकी पुरानी बातों को याद करते हुए यशोदा और नंद आपस में लड़ते भी हैं और एक दूसरे को दोषी ठहराते हैं, और इनके साथ ही वहाँ की जो पूरा परिवेश है वो भी क्या हो गया है, वियोग में डूब गया है। और पूरा एक प्रसंग ही है भ्रमर गीत सार का, आपने पढ़ा भी होगा और परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी इम्पोर्टेंट वो अंश है। आगे बात करें, सूरदास ने गेय पदों में रचनाएं बहुत सारी की हैं, जो कि ब्रज की दारुण व्यथा उभारने में उनका अहम रोल रहा है। और यह व्यथा प्रभाव की दृष्टि से नाटकों और महाकाव्यों में मिलने वाली करुणा के समान है। सूरदास के यहाँ राधा कृष्ण का प्रेम परिचय से विकसित होता है। वह प्रकृति और कर्म क्षेत्र की पृष्ठभूमि में पुष्पित पल्लवित होता है। गोचारण जीवन में पूरी प्रकृति का पूरा अवकाश है। सूर के राधा कृष्ण की प्रेम लीला में प्रकृति, गायें और ग्वाल बाल का महत्वपूर्ण स्थान है। इसी से उनकी प्रेम लीला जीवन से कहीं कटी अलग थलग नहीं है। राधा और कृष्ण के प्रथम परिचय का जो चित्र सूर ने खींचा है वह उनके लोक परिचय का प्रमाण है। अच्छा, इस पूरा लेक्चर में आप देख रहे हैं कि लोक पर पूरा फोकस किया गया है, यानी कि सूरदास ने जो कृष्ण को आधार बनाकर लिखा है वो आ, कैसे लोक जीवन या फिर जो आम आदमी है उनके मन में ये रूप बैठ गया है, उसी के तरफ संकेत किया जा रहा है कि जब भी आप कृष्ण और राम की बात करेंगे तो एक से एक एक्सपर्ट्स आपको मिल जाएंगे बताने वाले। हो सकता है कई बार आपको लगेगा कि ये तो चीज़ मैं बुक में पढ़ा ही नहीं हूँ, लेकिन आप दूसरे दृष्टि से देखेंगे तो कैसे इन दोनों जो कैरेक्टर्स को समाज में रेखांकित किया गया है, लोगों के मन में रच बस गए हैं, ये देखना ज़रूरी है। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो राधा कृष्ण का प्रथम परिचय है, यानी पहली जो मुलाकात है, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग ढंग से सूरदास ने प्रस्तुत किया है। लिखा है कि बूझ, बूझत श्याम कौन तू गोरी, कहाँ रहत काकी है बेटी, देखी नहीं कहूँ ब्रजखोरी। यानी कि पहले ही मुलाकात में वो पूछ रहे हैं कि आप कहाँ के रहने वाले हैं, कहाँ रहती हैं, किसकी बेटी हैं, और मैं तो कभी देखा ही नहीं। आमतौर पर इसी तरीके से लोग बात करते हैं और कृष्ण ने भी राधा से ऐसे ही कहा है। मुक्तकों में ऐसी स्वाभाविक संवाद योजना बहुत कम आपको मिलेगी, जितनी भी मुक्तक रचनाएं की गई हैं। सूरदास द्वारा चित्रित राधा कृष्ण की प्रेम लीला में मध्यकालीन पराधीन नारी के सहज एवं स्वाधीन जीवन का स्वप्न जैसे साकार हो उठा है। यह स्वप्न सर्वाधिक साक्षात रास लीला वर्णन में होता है। तो यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात है कि राधा कृष्ण के माध्यम से उस समय की जो नारी थी, जब हम रामकृष्ण भक्ति धारा पढ़ रहे थे तो उसमें तुलसीदास की एक पंक्ति आई थी कि पराधीन सपने हूँ सुख नहीं। लेकिन यहाँ पर आ, कृष्ण और राधा के बीच में जो संवाद है वो केवल संवाद मात्र नहीं है, बल्कि नारी स्वाधीनता की तरफ भी ये संकेत किया जा रहा है। ठीक है, सूरदास के समय अर्थात सोलहवीं सदी में ब्रज में नारियों को वह स्वाधीनता नहीं थी जिसका वर्णन सूरसागर में मिलता है। यह सच है कि रासलीला का साधनात्मक अर्थ भी है, जहाँ गोपियाँ साधकों की प्रतीक हैं, किंतु काव्य का प्रतीकार्थ ही ठीक नहीं होता, उसका साधारण या वाच्यार्थ भी तर्कसंगत होता है, उसको भी देखना पड़ेगा। गोपियाँ लोकलाज त्याग कर घर की चारदीवारी ही नहीं तोड़ती, वे कृष्ण की बांसुरी सुनकर उस सामाजिक व्यवस्था को भी तोड़ती हैं जो नारियों को पराधीन रखती हैं। तो एक तरीके से इसमें स्त्री विमर्श के दृष्टिकोण से भी देखने की कोशिश की गई है हिंदी साहित्य का सरल इतिहास में। जिस तरह से तुलसी ने मध्यकालीन भारत में दैहिक, दैविक और भौतिक तापों से रहित राम राज्य का स्वप्न देखा है, वैसे ही सूर ने कृष्ण कथा और रासलीला के माध्यम से एक ऐसा सर्वसुखद स्वप्न देखा है जिसमें नारी और पुरुष दोनों समान तौर पर स्वाधीन हो। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर बात कही जा रही है कि जैसे तुलसीदास ने राम राज्य की कल्पना की, वैसे ही सूरदास ने नारी और पुरुष दोनों की समानता की बात कही है और उसका आधार बनाया रासलीला और कृष्ण कथा को। रासलीला सुख विभोर मानवता का सजीव गतिमय स्पंदित कर देने वाला चित्र है। यहाँ मनुष्य सृष्टि के साथ ताल, लय, गति, प्राण, अनुभूति सभी तरह से एक में एक शामिल हो गए हैं। ऐसा स्वप्न जो अखंड अनुभूति का हो, सूर ने देखा था। तुलसीदास नारी पर, पराधीनता को महसूस करते थे, उसकी पीड़ा का चित्रण करते थे, किंतु सामाजिक निषेधों में अंतर्निहित अमानवीयता को सूरदास की तरह वो नहीं तोड़ पाए थे, इसमें वो असफल थे। और एक पंक्ति यहाँ पर दी गई है कि मानव माई घन घन अंतर दामिनी, घन दामिनी दामिनी घन अंतर, शोभित हरिब्रज भामिनी। ठीक है, तो ये एक तरीके से नारी स्वाधीनता की तरफ ही संकेत है। सूर का वीर वर्णन भी अधिकांशतः स्वाभाविक पद्धति से ही चित्रित है। इसमें भी कृष्ण की स्मृति प्राय दैनंदिन जीवन प्रसंगों में आती है।
अवश्य ही कहीं कहीं सूर ने रूढ़ उपमानों की झड़ी लगा दी है या अतिशयोक्ति से काम लेते हुए चमत्कार पैदा किया है। सूर के विरह वर्णन की मार्मिकता का आधार विरहावस्था में हृदय की अनेक वृत्तियों का स्वाभाविक पद्धति पर चित्रण है। विरह वर्णन का उत्कट वहाँ है जहाँ गोपियों की निरीह विवशता प्रकट होती है। भ्रमर गीत में गोपियों की विदग्धता की निरीह विवशता उनकी मार्मिक नहीं जितनी की विरह को प्रकट करने वाली उनकी निरीह निश्चल अलंकृत उक्तियों में है। आप भ्रमर गीत चार पढ़ेंगे तो पूरा ये जो भी मैंने वाक्य बोला है पूरा आपको समझ में आ जाएगा कि गोपियाँ जो हैं वो उनकी निरीह निश्चल और अलंकृत उक्तियों में जिस तरीके से वे अपने विरह को प्रकट करती हैं वो देखने लायक है। हालांकि उन्होंने उद्धव से संवाद करते हुए काफ़ी आक्रामक तेवर को अपनाया है। जो एक महत्वपूर्ण पॉइंट हम बताने जा रहे हैं, साहित्य लहरी। कई बार एग्जाम में पूछा गया कि सूर के दृष्टिकूट किस रचना में संकलित हैं, तो साहित्य लहरी को आप ध्यान में रखिए कि उसमें दृष्टकूट पदों को संकलित किया गया है जो काव्य रूढ़ियों में निबद्ध होने के कारण दुरूह हैं। साहित्य लहरी की प्रामाणिकता को लेकर भी कंफ्यूजन सा है, संदिग्ध है कि ये प्रामाणिक है कि नहीं, लेकिन परीक्षा में हमेशा पूछा जाता है कि साहित्य लहरी में दृष्टकूट पाए जाते हैं। ये आपको इम्पोर्टेंट रूप में ध्यान में रखना है, बाकी चीज़ें भी ध्यान में रखिए। सूरदास के गेय पद मुक्तक हैं, किंतु उनमें प्रबंधात्मकता का भी रस मौजूद है, इसीलिए उन्हें गेय पद के साथ साथ लीला पद भी कहा जाता है। सूरदास ब्रज भाषा के प्रथम प्रतिष्ठित कवि हैं। उनकी भाषा में साहित्यिकता के साथ साथ चलतापन एवं प्रवाह भी है। कहीं कहीं वे गीत गोविंद की वर्णानुप्रास की शैली भी अपना लेते हैं, जैसा कि पहले ही बताया गया, परंपरा से जोड़ा गया है। और सूरदास भी यथास्थान विविध शैलियों को अपनाते हैं। उनकी कविता में लोक साहित्य की सरलता ही नहीं, काव्य परंपरा से सुपरिचित रूढ़ियों का भी उपयोग किया गया है। सूरदास की एक अन्य विशेषता है नवीन प्रसंगों की उद्भावना। ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि मुख्य विशेषता क्या है, नवीन प्रसंगों की उद्भावना। सूरदास की एक खास विशेषता रही है, उन्होंने कृष्ण कथा, विशेषतः बाल लीला और प्रेम लीला के अंशों को नवीन मनोरंजक वृत्तों से भर दिया है, जैसे दान लीला, मान लीला, चर चीर हरण आदि इसके अंतर्गत आ सकते हैं। तो ये नवीन प्रसंगों की उद्भावना आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। किसमें सर्वाधिक पाई जाती है, तो वो है सूरदास।
आगे बात करते हैं बल्लभाचार्य के पुत्र विट्ठलनाथ पर। विट्ठलनाथ ने पुष्टिमार्ग कवियों में से आठ कवियों को चुनकर उन्हें अष्टछाप की संज्ञा दी, जिसकी स्थापना उन्होंने पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में किया था। और अष्टछाप में जो कवि शामिल थे उसमें सूरदास, कुंभनदास, परमानंद दास, कृष्णदास, सिद्ध स्वामी, गोविंद स्वामी, चतुर्भुज दास और नंददास। ये आठों कवि अष्टछाप के अंतर्गत आते हैं और इनका भी डिवीजन किया गया है कि इनमें से प्रथम चार जो कवि हैं वो बल्लभाचार्य के शिष्य थे और आखिरी के जो चार कवि हैं वो विट्ठलनाथ के शिष्य थे। लगातार इनसे सवाल पूछा जाता रहा है, तो आप ध्यान में रखिए। बाकी मैंने फार्मूला के आधार पर बताया था कि के एस पी के और जी एन सी सी, ठीक है। तो इस तरीके से आप भी अपने दिमाग में बैठा सकते हैं। ध्यान में रखिए कि चार शिष्य बल्लभाचार्य के और चार विट्ठलनाथ के थे। पुष्ट मार्ग को का परिवर्तन तो किया था बल्लभाचार्य ने, लेकिन उनके पुत्र ने पुष्टिमार्गी कवियों की एक, एक तरीके से ग्रुप बना दिया जिसको कि अष्टछाप नाम दिया गया। आगे बात करते हैं सूरदास के बाद नंददास का नाम प्रमुख रूप से लिया जाता है। नंददास सोलहवीं सदी के अंतिम चरण में विद्यमान थे। इनके विषय में भक्तमाल में लिखा है। भक्तमाल आप देख रहे हैं कि उस जमाने में भक्तिकालीन कवियों के एक तरीके से स्रोत के बारे में है कि कौन क्या कवि रहा है, किसके बारे में क्या पंक्ति कही गई है। चंद्रहास अग्रस सुहृदय परम प्रेम पथ में पगे। तो भक्तमाल में नंददास के बारे में ये पंक्ति लिखित की गई है। दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता, इससे पहले हमने चौरासी वैष्णव की वार्ता की बात की थी। यहाँ पर देख रहे हैं कि दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता एक नई रचना है जो कि गोकुलनाथ द्वारा लिखी गई है और इसमें भी भक्तिकालीन कवियों के जीवन चरित्र के बारे में बातचीत की गई है। इस वार्ता के अनुसार ये तुलसीदास के बड़े भाई, तुलसीदास के भाई थे, किंतु अब यह बात प्रमाणिक नहीं मानी जा सकती। मतलब कि दो सौ दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता में ये माना गया है कि जो नंददास थे वो तुलसीदास के भाई थे, लेकिन इसका कोई प्रमाण ठीक से नहीं मिलता है। आगे जो मैं बताने जा रहा हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है नंददास से संबंधित कि इनके काव्य के विषय में यह उक्ति प्रसिद्ध है, और कभी गढ़िया नंददास जड़िया। ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि और कभी गढ़िया नंददास जड़िया किसके संदर्भ में कहा गया, तो ये नंददास के बारे में ही कहा गया। इसमें कोटेशन में खुद उल्लेख भी है नंददास का। तो सब कवियों में जो नंददास के बारे में उक्ति है कि और कवि गढ़िया नंददास जड़िया, इसे प्रकट होता है कि इनके काव्य का जो कला पक्ष है काफ़ी महत्वपूर्ण रहा है। इनकी रचनाओं पर बातचीत करें तो इनकी प्रमुख कृतियों के नाम इस प्रकार हैं। रास पंचाध्यायी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, सिद्धांत पंचाध्यायी, भागवत दशम स्कंद, रुक्मणी मंगल, रूप मंजरी, रस मंजरी, दान लीला, मान लीला। ये जितनी भी रचनाएं हैं नंददास की वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, परीक्षाओं में लगभग लगभग आती रहती हैं। अगर बात करें नंददास के यश का आधार क्या है तो वो है रास पंचाध्यायी, यानी कि इतनी तमाम रचनाओं में रास पंचाध्यायी काफ़ी इंपॉर्टेंट रचना है। रास पंचाध्यायी भागवत के रास पंचाध्यायी अंश पर आधारित है। तो हो सकता है कि परीक्षा में पूछ लिया जाए कि इसका आधार क्या है, तो है भागवत। और यह रोला छंद में रचित है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि पूछा जाता है कई बार कि रास पंचाध्यायी में किस छंद की प्रधानता है, तो इसका सही जवाब है रोला। और छंदों पर मैंने वीडियो बनाया, उसमें मैंने बताया कि रोला में कौन-कौन से छंद शामिल हैं। कृष्ण की रासलीला का वर्णन इस काव्य में कोमल एवं सानुप्रासिक पदावली में किया गया है, जो संगीतात्मकता से भी युक्त है। यानी कि सूरदास ने कृष्ण लीला को तो अपनाया ही, नंददास ने भी इस पर काम किया और उस, उसको और बेहतर बनाया। और पंक्ति देखते हैं, ताही छन उडुराज उदित रसरा सहायक, कुमकुम मंडित बदन प्रिया जनु नागरी नायक। भंवर गीत में उन्होंने रोला छंद के साथ ध्रुवक जोड़कर उसे और अधिक संगीतात्मक बना दिया। मतलब कि रास पंचाध्याय के बाद दो दूसरी रचना आ रही है भंवर गीत। भ्रमर गीत का ही तद्भव रूप भंवर गीत है, उसमें भी नंददास ने रोला छंद के साथ ध्रुवक जोड़कर और उसे संगीतात्मक बनाया। तो आप देख रहे हैं कि नंददास का जो ज़्यादा बल है वो संगीतात्मकता पर है। अगली रचना पर बात करें तो सिद्धांत पंचाध्यायी, जो कि भक्ति सिद्धांत का परिचायक ग्रंथ है। तो ये इंपॉर्टेंट है सिद्धांत पंचाध्यायी, जिसमें कि भक्ति सिद्धांत को वो का वर्णन किया गया है, उसका चित्रण किया गया है। रसमंजरी की बात करें तो इसमें नायिका भेद का रूप रसमंजरी में इसी नाम की एक भक्त महिला का चरित्र वर्णित है। रसमंजरी कई बार पूछ लिया जाता है किसकी रचना है और अलंकारिक है कि श्रृंगार प्रधान है क्या है, तो इसमें एक भक्त महिला का चरित्र वर्णित किया गया नायिका भेद के तहत। नंददास ने अनेक काव्य रूपों में रचना की है, वे काव्यशास्त्र से पर, सुपरिचित कवि ज्ञात होते हैं। तो नंददास काफ़ी महत्वपूर्ण कवि रहे हैं, तो परीक्षा में ज़रूर इसको सीरियसली रिवीजन करके आप जाइए। अष्टछाप के शेष कवियों ने भी लीला गान के पद कहे हैं जो प्रधानतः श्रृंगारी हैं। राधा और कृष्ण के रूप एवं श्रृंगार के साथ साथ उनके चरित्र का गुणगान इन कवियों का विषय रहा है। इनकी रचनाएं बहुत कुछ समान हैं, एक दूसरे से मिलती जुलती हैं। नंददास के बाद हम बात करते हैं अगले कवि के बारे में, जिनका नाम है कृष्णदास। तो आप देख रहे हैं कि सब में दास लगा, सूरदास, नंददास, कृष्णदास। बस आपको काफ़ी सतर्कता से इनमें डिफरेंस करते रहना है। कृष्णदास जन्मना शुद्ध शूद्र होते हुए भी वल्लभाचार्य के कृपा पात्र थे और मंदिर के प्रधान हो गए थे। यानी कि कृष्णदास जो थे वो उच्च वर्ग से नहीं संबंधित थे, शूद्र थे, फिर भी वल्लभाचार्य उनको काफ़ी मानते थे और उन्होंने मंदिर का इनको मुखिया बना दिया, प्रधान बना दिया। मतलब कि मंदिर का जो कार्यभार कभी वो सूरदास को दिए थे वो सब अब कृष्णदास को दे दिए। अगर इनकी रचना पर बात करें तो इनकी रचना का नाम है जुगमान चरित।
जो कि कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कृष्णदास इसके रचनाकार हैं। अगले रचनाकार के बारे में बात करें अष्टछाप के, तो उनका नाम है परमानंद दास। परमानंद दास ने परमानंद सागर नाम से एक रचना की है, जिसमें कुल 835 पद हैं। ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है परीक्षा के दृष्टिकोण से कि इसमें परमानंद सागर में कुल 835 पद संकलित किए गए हैं और परमानंद दास की जो कविताएं हैं सरसता के कारण प्रसिद्ध हैं। कई बार इनके कोटेशन भी परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं, ध्यान में रखना है। अगले जो कवि हैं उनका नाम है कुंभन दास। और कुंभन दास का नाम जैसे मैंने लिया, आपके दिमाग में एक पंक्ति घुस गई होगी सीकरी से संबंधित। तो कुंभन दास परमानंद दास के समकालीन थे, मतलब कि उन्हीं के समय में थे। अत्यंत स्वाभिमानी भक्त थे ये, मतलब कि इनमें लल्लो चप्पो करने की आदत नहीं थी, स्वाभिमान था। और इन्होंने फतेहपुर सीकरी के राज सम्मान से खिन्न होकर कहा था, संतन को कहाँ सीकरी सो काम, आवत जात पनैया टूट गई, विसर गयो हरिनाम। कई बार एग्जाम में ये पंक्ति पूछी जा चुकी है और आप सब परिचित भी होंगे। अकबर से रिलेटेड ये बात कही गई है कि अकबर मिलने के लिए सीकरी बुलाए थे। सीकरी उस ज़माने में राजधानी हुआ करती थी, जैसे आज दिल्ली है। तो यहाँ पर कुंभन दास के स्वाभिमान पर ठेस पहुँची और उन्होंने ये पंक्ति कह दी। आमतौर पर आप इस पंक्ति को याद कर लेते हैं, लेकिन आज आपको ये थोड़ा सा क्लियर हुआ होगा कि आखिरकार ये पंक्ति उन्होंने कही क्यों, क्योंकि आप जानते हैं कोई व्यक्ति कोई बात कहता है तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण होता है। कुंभन दास के ग्रंथ पर बात करें तो कोई प्रमाणिक ग्रंथ नहीं मिलता मिलता है, फुटकल पद ही इनके कुछ कुछ मिलते रहते हैं इधर उधर, ठीक है। और ख़ासतौर से ये जो पंक्ति है यही इंपॉर्टेंट है परीक्षा के दृष्टिकोण से। अगले जो अष्टछाप के कवि हैं उनका नाम है चतुर्भुज दास, जो कि कुंभन दास के पुत्र थे। वन लाइनर किताबों में आप अष्टछाप के कवियों को याद कर लिए होंगे, लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं एक संबंध बताया जा रहा है कि कुंभन दास के पुत्र चतुर्भुज दास थे। वही कुंभन दास जो कि स्वाभिमानी थे और सीकरी को लेकर उन्होंने एक बयान दिया था। आजकल कोई इस तरीके से बयान दे देता तो मीडिया वाले तुरंत उसको हाईजेक कर लेते, लेकिन वही कुंभन दास जिनके पुत्र चतुर्भुज दास थे। इनकी तीन कृतियाँ मिलती हैं, द्वादश यश, भक्ति प्रताप और हितजू को मंगल। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आते रहते हैं ये सब रचनाएं, तो ध्यान में रखिए कि ये सब चतुर्भुज दास की रचनाएं हैं जिनके पिता थे कुंभन दास। अगले कवि के बारे में बातचीत करें तो उनका नाम है छित स्वामी, जो कि सोलहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में मौजूद थे। इनका कोई प्रामाणिक ग्रंथ नहीं मिलता है, इनके भी फुटकल पद ही मिलते हैं। अगले रचनाकार हैं गोविंद स्वामी, जिनका कि रचनाकाल 1543 से पंद्रह सौ अड़सठ के बीच में था। कहा जाता है कि इनका गाना सुनने के लिए कभी-कभी तानसेन भी आते थे। ये इम्पोर्टेंट बात यहाँ पर कही जा रही है। और छोटी कक्षाओं में मुझे याद आ रहा है कि यूपी बोर्ड में किसी क्लास में एक चैप्टर भी लगा है गोविंद स्वामी का।
तो इनकी महिमा इस चीज़ में है कि इतना अच्छा गाना गाते थे कि इसको सुनने के लिए उस ज़माने के व्यक्ति तानसेन थे, वो भी आते थे। तानसेन जो कि संगीत के जनक भी माने जाते हैं और संगीत से उनका काफ़ी जुड़ाव था, तो गोविंद स्वामी के गानों को सुनने के लिए वो आते थे। गोविंद स्वामी के ग्रंथ की बात करें तो इनका कोई प्रामाणिक ग्रंथ नहीं मिलता है। तो इन रचनाओं के माध्यम से आप देख रहे होंगे कि इस लेक्चर के माध्यम से कि कुछ ऐसे रचनाकार हैं जिनके ग्रंथ ही नहीं हैं, तो इसलिए आप उनके फुटकल पदों को ध्यान में रखें और बाकी जिनके ग्रंथ बहुत इंपॉर्टेंट हैं उसको एकदम से क्लियर करके रखें, ताकि परीक्षा में किसी भी तरीके से घुमा कर भी पूछे तो आपका आंसर गलत नहीं होगा। और बाकी हम लगातार प्रैक्टिस सेट कर ही रहे हैं और आप लोग जुड़ रहे हैं, तो आगे बढ़ते रहेंगे और सबको सफलता मिलना तय है। तो आज का ये वीडियो लेक्चर कैसा लगा कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।